सो इंजीनियर्स, आज हमारा टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा basement होता है, जो basement अंडरग्राउंड basement होता है, उसके ड्रेनेज सिस्टम पर आज हम बात करने वाले हैं कि उसका ड्रेनेज सिस्टम कैसे हम डिजाइन करते हैं, उसका ड्रेनेज सिस्टम कैसा होता है, कि उसका ड्रेनेज सिस्टम कैसा होना चाहिए ताकि उसके अंदर हमें वाटर की प्रॉब्लम ना आए बिल्कुल भी। तो चलिए आज हम उसी पर बात करने वाले हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Civil Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Civil Guruji में। मैं Corporate Trainer Fazal UR Rahman। Engineer, जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि आज हम बात करने वाले हैं basement के ड्रेनेज सिस्टम के बारे में। उससे पहले हम समझते हैं कि लेवल्स क्या होते हैं, लेवल्स हमें क्या ध्यान रखना होता है जब भी हम कोई बिल्डिंग बनाते हैं, और commercial बिल्डिंग बनाए या फिर खुद का हम घर बना रहे हो, हमें ये चीजें ध्यान रखनी होती है। सबसे पहली चीज कि अगर आप अपने घर का एफएफएल डिसाइड कर रहे हो, एफएफएल मतलब क्या, फ्लोर फिनिश लेवल डिसाइड कर रहे हो, तो वो रोड लेवल से ऊपर होना चाहिए। अब रोड लेवल से ऊपर क्यों होना चाहिए? ताकि कभी बारिश हो रही हो तो रोड का पानी आपके घर के अंदर ना चला जाए। एकदम कॉमन सी बात है कि इसलिए हम उसे ऊपर रखते हैं। दूसरी चीज ये कि अगर आप लोग अपना जो घर है उसका ड्रेन लाइन किससे ऊपर रखनी है आप लोगों को, जो आपके घर के बाहर की ड्रेन लाइन है, ड्रेनेज सिस्टम है बाहर का, उसका जो बॉटम है जिस पर से वेस्ट वाटर जो है फ्लो होता है उससे ऊपर रखना है आप लोगों को, तभी आप स्लोप उस पर मेंटेन करके अपने घर का वेस्ट वाटर फ्लश आउट कर पाओगे बाहर के ड्रेनेज सिस्टम में। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। अब आप लोगों को लग रहा होगा सर ये तो हम बिल्कुल हमें पता है कि घर के सामने रोड है, वहां पे ड्रेन है, तो हम बिल्कुल उसी में डालेंगे। लेकिन कब ये दिक्कतें आती है, जब आपके घर के सामने रोड अभी बनने का हो या फिर वहां पे ड्रेन लाइन अभी आने की हो, अगले एक महीने में आने की हो, लेकिन आप घर बनाना शुरू कर चुके हो पहले से, तो आप लेवल ट्रांसफर करके लाएंगे और उन लेवल्स के हिसाब से आप लोगों को काम करना है। उसी तरीके से अब हम बात करने वाले हैं एक्सकेवेशन करने के बाद। एक्सकेवेशन मतलब हम अच्छा खासा एक्सकेवेशन करने के बाद basement बनाते हैं, ताकि उसमें आपने देखा होगा जितनी भी हाई राइज बिल्डिंग होती है, commercial बिल्डिंग मैक्सिमम, उसमें basement होता है जिसमें हम लोग पार्किंग सिस्टम को जो है बनाते हैं। तो उसमें भी हमें ड्रेनेज सिस्टम प्रोवाइड करना होता है क्योंकि उसमें पानी की प्रॉब्लम, उसमें वाटर की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आती है। सबसे पहले तो स्लोप मेंटेन करेंगे, लेकिन उसका वाटर जो है हम लोग बाहर फ्लश आउट कैसे करें, क्योंकि उसका लेवल तो ऑलरेडी बहुत ज्यादा डाउन है, ढाई तीन मीटर डाउन है पहले से ही, तो उसे हम लोग फ्लश आउट कैसे करें, तो उसी के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप लोगों को यह करना है कि एक स्लोप मेंटेन करना है। स्लोप मेंटेन करना है, कहां पर मेंटेन करोगे आप लोग, जो आपकी आरसीसी वॉल से उसके कॉर्नर्स पे आप लोग पूरी तरीके से स्लोप मेंटेन करोगे।
और वहां पर आप लोग जो है एक छोटा सा ड्रेन बनाओगे। आप लोगों ने देखा होगा पाइप को हाफ कट करके भी उसमें बनाया जाता है, बहुत सारे पार्किंग लॉट्स में आपने देखा होगा। और उसके बाद वो सारा स्लोप इकट्ठा करके आप एक ऐसे कॉर्नर में लेके जाओगे जहां पर आपने एक वेसल बनाई होगी। वेसल इन द सेंस आपको वहां पे एक्सकेवेशन करना होता है और वहां पे एक पिट बनाना होता है, कंक्रीट का पिट होता है। उस पिट में हम लोग जो है मोटर फिट करते हैं। अब मोटर भी दो तरीके की होती है, अपराइट भी होती है एक हमारी और एक और दूसरा होता है हमारा सबमर्सिबल सम्प पंप। तो इस सम्प पंप को हमें वहां पर इंस्टॉल करना होता है और इंस्टॉल करने के बाद जब भी वहां पर आप लोगों ने ड्रेनेज सिस्टम बनाया है, वो ड्रेनेज सिस्टम में से वाटर सप्लाई होते हुए उस पिट में जाता है और उस पिट में जाने के बाद जो हमारा पंप है एक लेवल पर आने के बाद, जैसे ज्यादातर मैं बात करूं तो हम उसे बनाते हैं कुछ ढाई फीट बाय साढ़े चार पांच फीट का, अगर बहुत ज़्यादा बड़ा हमारा पार्किंग लॉट है तो। उसके बाद हम उसमें हमारा जो पंप है, सम पंप है हमारा, वो एक लेवल पर आने के ऊपर, जैसे ही एक लेवल पर पानी बढ़ जाता है तब अपने आप वो शुरू हो जाता है और उसके बाद वो पानी को बाहर पंप करना शुरू कर देता है और बाहर फ्लश आउट करना शुरू कर देता है। जैसे ही पानी का लेवल कम हो जाता है वो अपने आप बंद हो जाता है। तो इस तरीके से जो है हम लोग वहां पे सम पंप वहां लगाते हैं। अब दूसरी चीज, ये तो बात हो गई उस पानी की जो हमारे यहाँ बारिश की वजह से जो है वो हमारे पार्किंग लॉट में आ गया था, या फिर कभी किसी ने वॉश किया होगा तो वो पानी वहां पर आ गया होगा। लेकिन उससे बड़ी जो दिक्कत होती है वो ये होती है कि जो हमने एक्सकेवेशन किया है और वहां पर हमने हमारा basement बनाया है तो उसके जो आउटर है, आप लोगों ने आरसीसी वॉल्स तो बनाया, लेकिन आरसीसी वॉल्स के बाहर क्या है, अर्थन सॉइल है, सॉइल है, तो उसमें भी वाटर होगा। जब बारिश होगी तो वो भी वाटर एब्जॉर्ब करेगी और वो कहां छोड़ने की कोशिश करेगी उसे, आपके basement में। तब आप लोगों को क्या करना है, उस वक्त ऐसा होता है कि बाहर से पूरे तरीके से पानी अंदर आना शुरू हो जाता है। जैसे आप वीडियो में देख भी रहे होंगे कि पूरा पानी आना अंदर शुरू हो जाता है। तब आप लोगों को क्या करना है कि जहां पर आप लोगों ने वो छोटी ड्रेन बनाई थी वहीं पर आप लोगों को जो है ड्रिल करनी है और वहां छोटे-छोटे विप होल्स बना देने हैं। और वो विप होल्स से क्या होगा कि जो पानी आ रहा है आपके अर्थ में, मतलब कि जो आपकी अर्थन सॉइल है बाहर, वो पूरे तरीके से उस ड्रेन में होते हुए जो है वो सम पंप में जाएगा और उसे भी जो है हमारा सम पंप बाहर पंप करके बाहर ड्रेन आउट कर देगा। तो इस तरीके से भी आप लोगों को काम करना है। तो छोटे-छोटे आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारी आरसीसी वॉल्स है उसके अंदर भी हमें छोटे-छोटे विप होल्स प्रोवाइड करने होते हैं, क्योंकि जो लोड बढ़ जाता है सॉइल के ऊपर तो वो वाटर को कहीं ना कहीं रिलीज करने की कोशिश करता है।
तो उस रिलीज करने के चक्कर में वो हमारे जो basement है उसे पूरे तरीके से डैमेज करना शुरू कर देता है। इसलिए हमें विपोल्स छोटे-छोटे प्रोवाइड करने होते हैं ताकि वो पानी जो है वो उस छोटी सी ड्रेन में होते हुए सम्प पंप में जाए और उसके बाद वो उसे फ्लश आउट कर दे। तो अब इसमें भी आप लोगों को यह ध्यान रखना है कि स्लोप प्रॉपर मेंटेन हो। जो छोटी ड्रेन बनाई है आप लोगों ने, वो ड्रेन लाइन में भी पूरा प्रॉपर स्लोप मेंटेन होना चाहिए और वो पूरा स्लोप कहां जाके मिलना चाहिए, आपके सम्प पंप का जो पिट है उस पिट में, उस वेसल में वो पूरा स्लोप जाना चाहिए। उसी के साथ साथ पार्किंग स्लॉट को भी आपको पूरे स्लोप में मेंटेन करके बनाना होगा। तो इस तरीके से जो है आप लोग अपने पार्किंग लॉट में, जो basement के अंदर, पार्किंग लॉट्स के अंदर जो वाटर की प्रॉब्लम होती है, वाटर लीकेज की प्रॉब्लम होती है, उसे भी आप लोग रोक सकते हैं। तो मैं होप करता हूं कि आप लोगों को ये जो मैंने वीडियो में बताया कि कैसे ड्रेनेज सिस्टम प्रोवाइड किया जाता है basement में, तो ये आप लोगों को समझ में आया होगा। और भी ऐसे टेक्निकल वीडियोस और सिविल प्रैक्टिस वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए thank you and good bye.